तो हेलो फ्रेंड्स, आ गया मैं एक और नई वीडियो के साथ। तो सबसे पहले तो आप मेरा इस टाइम पे स्कोर देख सकते हो 22,348 है और मेरा करंट रैंकिंग इस टाइम पे मैं रीजन पे 64 नंबर पे चल रहा हूँ। तो आज का ये वाला वीडियो ना रेगुलर वीडियो से थोड़ा सा हट के वीडियो है, थोड़ा सा डिफरेंट वीडियो है। तो कई लोगों के मेरे को कमेंट देखने को मिला था कि अपना वेपन ग्लोरी बताओ करके। तो यहाँ पे मेरा देख सकते हो टॉप वन पे एम फोर्टी में हूँ और इंडिया में टॉप टू में एम टेन में हूँ। बाकी यहाँ पे आप लोग छत्तीसगढ़ में मेरे स्टेट में यहाँ पे किस किस गन में हूँ वो सब आप लोग देख सकते हैं इस टाइम पे। तो इस टाइम पे मेरे पास टोटल ग्यारह वेपन ग्लोरी बेचेस है। तो आप लोग आप लोगों के पास कितना वेपन ग्लोरी है ये चीज़ मेरे को जरूर से कमेंट करके बताना। अब यहाँ पे मेरा हिस्ट्री देखो, एक गेम मेरा माइनस लग गया थोड़ा सा, मतलब कॉल के चक्कर में ये माइनस लग गया। बाकी यहाँ पे नहीं तो हर गेम मैंने बुइया मारा है, देख सकते हो। हाँ तो अभी बात करते हैं आज की इस वाले गेम की। तो सबसे पहले तो आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ। यहाँ पे इस सीजन मेरा एवरेज किल है यहाँ पे पाँच का देख सकते हो। आपका कितना ये भी मेरे को जरूर से कमेंट करके बताना। तो आज के इस वाले गेम में ना हम लोग टारगेट रखेंगे अपना पाँच से छः किल करने का, क्योंकि एवरेज किल हमारा उतना ही और उतने आसानी से प्लस मिल जाता है। फिर then हम बुइया का ट्राई करेंगे। तो पूरा पूरा स्ट्रैटेजी अपना बताने वाला हूँ कि किस तरह से मैं गेम खेलता हूँ, जब न्यू सीजन आता है उस दिन स्टार्टिंग के दिन मैं किस तरह से खेलता हूँ वो चीज़ आपको आज मैं दिखाने वाला हूँ, जिसके चलते आप काफ़ी ईजिली रैंक पुश कर सकते हो। और कभी भी आपका इस तरह से अगर आप खेलोगे ना तो कभी भी आपका माइनस नहीं जाएगा भाई, ये चीज़ मैं गारंटी देता हूँ। गारंटी तो नहीं, कभी कभी माइनस चला जाता है वो बात अलग है। हाँ लेकिन मैं ये बोल सकता हूँ कि 95% चांस है कि आपका हर गेम प्लस ही लगेगा। तो फिर लास्ट तक वीडियो जरूर से देखना। तो फिर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली यार मैच जो है स्टार्ट हो चुका है, यहाँ पे आप लोग देख ही सकते हो। अब इस टाइम पे मैं ब्लू जोन में उतरने वाला था स्टार्टिंग में। जिस तरह से मैं खेलता हूँ स्टार्टिंग के दिन वैसा आपको बता रहा हूँ, ठीक है। स्टार्टिंग के जो फर्स्ट नाइट आता है ना, फर्स्ट डे सीजन आता है, उस दिन मैं इसी तरीके से खेलता हूँ, इसी मतलब स्ट्रेटेजी को फॉलो करके खेलता हूँ। तो सबसे पहले तो मैं ब्लू जोन उतर रहा हूँ, वहाँ पर उतरते साथ ही मैं एक दो किल कम से कम दो तीन दो तीन किल निकालने का ट्राई करूँगा। उसके बाद हम टोटली सर्वाइव करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल अगर मर जाऊँगा यहाँ पर तो मेरा ये मतलब सेकंड प्लान है कि यहाँ पे इस टाइम पे अगर मैं मर गया ना तो मैं बुलसिया जाऊँगा या तो फिर जाऊँगा मैं केप केप टाउन, नहीं केप टाउन बोल रहा हूँ यार, सी पी आर जाऊँगा। तो दोनों में से एक जगह पे जाऊँगा। तो ऐसा आप आप लोग भी प्लानिंग बना के खेलना, जहाँ पर भी उतर रहे हैं वहाँ पे बाई चांस आप मर गए ना तो फिर आपके पास बैकअप प्लान होना चाहिए कि उसके बाद आप कहाँ पे उतरोगे। तो फिलहाल बंदे तो यहाँ पे आए हैं। तो इस टाइम पे चलो मैं जल्दी से गन ढूंढता हूँ, उसके बाद मैं बंदों पे रश करूँगा। तो आज का ये वाला वीडियो थोड़ा सा बड़ा बना है, मतलब ज़्यादा लंबा बन गया है, तो फिर भी आप मैं एक बार सजेस्ट करूँगा आप ये वाला वीडियो ज़रूर से लास्ट तक देखना भाई, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, टिप्स एंड ट्रिक्स काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा इस वाले वीडियो में। तो इस टाइम पर मेरे को एक बंदे का फुट स्टेप आ रहा था, तो यहाँ पर मेरे को ट्रोगन गन मिला था शॉर्ट रेंज में। तो ये भी काफ़ी अच्छा चलता है यार शॉर्ट रेंज में, तो इससे मैंने काफ़ी ईजिली इस वाले बंदे को फिनिश कर दिया था। और इसी के साथ मेरा फर्स्ट किल इस टाइम पे हो चुका है। और यहाँ पे और बंदे हो सकते हैं मेरे को, लेकिन उनका लोकेशन नहीं पता है। अब यहाँ पे पता नहीं क्या हो गया यार, मेरा नेटवर्क तो सही है लेकिन अचानक से मतलब पिंग हाई जाता है, वै-, वैसा टाइप का हो गया था। तो इधर मैंने थोड़ा बहुत अभी लूट वगैरह कर लिया था। तो यहाँ पे मेरे को किसी बंदे का सोने का आवाज़ आया, तो इधर आके देखा तो एक बंदा सोया हुआ है भाई, पता नहीं ये ऑफलाइन है कि क्या है, मेरे को नहीं पता, लेकिन चलो ठीक है, इसको तो मैंने मार दिया और फ्री फ्री में मेरे को एक किल मिल चुका है इस वाले बंदे से। तो इसी के साथ मेरे 2 किल हो चुके हैं और मैंने थोड़ा बहुत अभी और लूट किया, मतलब लूट क्या यार, लूट ही नहीं मिला यार ब्लू जोन में। मेरे को ब्लू जोन में टोकन ही नहीं मिला भाई, एक भी टोकन तो मिला रहता यार, क्या है का ब्लू जोन है भाई, एक टोकन नहीं मिल रहा है। तो इस टाइम पे चलो छोड़ो जो भी है, अब जैसा भी है जितना भी लूट है उत-, उससे हम लोग पूरा गेम खेलेंगे। तो इस टाइम पे देख सकते हो एकदम जोन के मैं किनारे में आके बैठ गया हूँ। तो इसी तरीके से आपको भी खेलना है। जब सीज़न स्टार्ट होता है ना उस दिन मैं ऐसा ही खेलता हूँ भाई, एकदम जोन टू जोन खेलता हूँ, मतलब बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेता और सेंटर में कभी भी तो मैं जाता ही नहीं हूँ। तो अगर आप इस तरीके से खेलोगे तो आपका थर्ड पार्टी होने का चांस काफ़ी ज़्यादा कम रहेगा भाई। तो फिलहाल तो अभी जोन टू जोन में जा रहा हूँ, मेरे पास लूट वगैरह उतना अच्छे से नहीं है यार जितना कि मेरे पास होना चाहिए, मतलब चीप वगैरह लगे नहीं है एम फोर्टी में। अब यहाँ से पीछे से मेरे को कोई बंदा मारा भाई, पता नहीं किधर से मारा ये, मतलब दिखा ही नहीं भाई बंदा किधर से मारा। तो, तो मेरा वेस्ट पूरा पूरा फट चुका है इस टाइम पे, मतलब मेरे को काफ़ी ज़्यादा भी डैमेज पड़ने वाला है अगर कोई बंदा मेरे को मारेगा तो। तो ठीक है, यहाँ पे अभी होल्ड कर दे थोड़ा सा। ये बंदा मार कहाँ से रहा है भाई, मैं मरते मरते बचा यार इस टाइम पे, मतलब 10-11 एच पी का बचा था और मेरा वेस्ट गायब हो चुका है इस टाइम पे। तो थोड़ा सा अपन को देख के खेलना पड़ेगा। और एक चीज़ और आपको बताता हूँ मैं, एक तो आप दो तरीके से खेल सकते हो। एक तो आप जोन के एकदम साथ साथ जोन में जाओगे, या तो फिर फर्स्ट जो जैसे कि उस टाइम पे वहाँ पे मैं बैठा था ब्लू जोन में, मतलब वेयर हाउस में जहाँ पे गाड़ी रहता है, तो जैसे ही सेकंड जोन बना ना उसके बाद मैं तुरंत से वहाँ से जोन के लिए निकल पड़ा। तो इस तरीके से अगर आप खेलोगे तो आप जोन में फंसोगे कम, मतलब चांस आपका जोन में फंसने का काफ़ी ज़्यादा कम चांस रहेगा। लेकिन जैसे ही मतलब आपको क्रॉस करेगा जोन उस टाइम पे आप निकलोगे तो फिर थोड़ा सा दिक्कत है, जोन में फंस सकते हो। बाकी चलो ठीक है जो भी है, तो दो तरीके से आप खेल सकते हो। मैं दोनों का यूज़ करता हूँ, दोनों स्ट्रेटेजी का यूज़ करता हूँ, ये डिपेंड करता है गेम के ऊपर, सिचुएशन के ऊपर। और आप जितना भी फाइट करोगे ना उतना आप लॉन्ग रेंज से ही फाइट करोगे, कभी भी किसी बंदे पर रश करके नहीं खेलोगे, ठीक है। मतलब कई बंदों का शॉर्ट रेंज बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है और किसी का लॉन्ग रेंज मतलब उतना अच्छा नहीं रहता है, उनके लिए तो फिर कोई ऑप्शन ही नहीं है, आप शॉर्ट रेंज में ही मार सकते हो। बाकी जितना ज़्यादा हो सके उतना आप ट्राई करो कि लॉन्ग रेंज से आप फाइट लो, क्योंकि लॉन्ग रेंज से अगर आप फाइट करोगे ना तो फिर आपका थर्ड पार्टी मतलब ना के बराबर होगा, ऐसा समझ सकते हो। थर्ड पार्टी आपका बहुत कम चांस रहेगा होने का। अगर शॉर्ट रेंज में घुस के रश करके मारोगे तो फिर उस टाइम पे मतलब थर्ड पार्टी होने का ना बहुत ज़्यादा चांस रहता है। तो इस टाइम पे मैं एक गाड़ी तो पकड़ लिया था, मेरे पास एक भी मेडी नहीं है यार इस टाइम पे, मतलब लिमिटेड लूट में ये वाला गेम मैं खेलने वाला हूँ, कुछ भी मेरे पास नहीं है, आप देख सकते हो। यहाँ पे लेफ्ट साइड में फाइट चल रहा है, हम उसको इग्नोर करेंगे। यहाँ पे लेफ्ट साइड में पेड़ के पीछे भी एक बंदा है भाई, उसको भी हम इग्नोर करेंगे, सीधा हम जोन में जाएंगे। ये वाला टावर थोड़ा सा भी जोन में है तो इसमें हम लोग थोड़ा सा भी सर्वाइव करेंगे बैठ के।
और जोन के बाहर से अगर कोई बंदा आएगा ना तो उसको हम मारने का ट्राई करेंगे। तो ये वाला टावर के ऊपर चढ़ जाते हैं। तो यहाँ पे जब भी आप टावर में बैठोगे, एक तो थोड़ा सा इग्नोर करना टावर में बैठने के लिए। यहाँ पे दो बंदे जा रहे हैं भाई गाड़ी में, लड़की को हम मारते हैं, इसके पास मीसा नहीं है भाई, फिर भी ये लोग गाड़ी चला रहे हैं। उस वाले बंदे के पास भी मीसा नहीं है भाई, ये लोग टीम अप किए हुए हैं, लड़का और लड़की है, ये लोग दोनों दोनों टीम अप किए हुए हैं। तो चलो लड़की को तो मैंने मार दिया। अब यहाँ पर एक और बंदा मेरे को देखने को मिला। मेरे पास अगर स्कोप भी रहता ना, स्कोप तक नहीं है भाई मेरे पास। मतलब ब्लू जोन में इतना घटिया लूट आज से पहले मैंने कभी नहीं देखा है भाई, इतना घटिया लूट कुछ नहीं मिला यार। अब इसको मैं मार ही रहा था, इतने में राइट वाला बंदा मेरे को काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर देता है भाई। मतलब थोड़ा सा ही एचपी का फिर से मैं बचा, इस टाइम पे मरते मरते बच गया। तो चलो ठीक है, मैं थोड़ा सा ध्यान दे के खेल रहा हूँ। मेरे को पता था ये राइट वाला बंदा मेरे को मार सकता है, इसलिए थोड़ा सा मैं चौकन्ना था, मतलब थोड़ा सा अलर्ट हुआ था। मतलब जब भी आप फाइट किसी बंदे पर फाइट कर ले रहे हो ना, तो थोड़ा सा अलर्ट रह के फाइट लो, क्योंकि एकदम से आप इसको खोल के मारने लगोगे तो कहीं से भी कोई भी बंदा आपको मार दे मार सकता है और आप आपको वाल लगाने का भी मौका नहीं देगा। तो इस टाइम पे जितना भी मैं फाइट कर रहा हूँ ना, अगर ये मेरे पास तीन चिप वाला एम फोर्टी रहता और स्कोप भी रहता ना, तो ये लेफ्ट वाला बंदा कब का मर जाया रहता भाई, लेकिन लूट ही नहीं है, क्या कर सकते हैं। चलो ये बंदा अपग्रेड कर रहा है क्या? ये मार तो मार कहाँ से रहा है भाई मेरे को, फिर से डैमेज दिया। ये बंदा वो टावर के पीछे I think, हाँ टावर के पीछे मेरे को थोड़ा सा वो बंदा दिखा। तो अभी जोन चल रहा है, मेरे पास गाड़ी है तो उतना ज़्यादा टेंशन नहीं है। ये जैसे ही उतरूंगा तो ये लेफ्ट वाला बंदा मारेगा या फिर राइट वाला बंदा मारेगा। तो थोड़ा सा हम लोग वेट करते हैं इन बंदों का जाने का, उसके बाद हम लोग गाड़ी पकड़ के इधर से निकलेंगे। मतलब ऐसा आप लोग दिमाग लगा के खुद से खेलना, ये तो मेरे गेम का सिचुएशन इस टाइम पे, इसलिए मैं ऐसा खेल रहा हूँ। बाकी आपके गेम का सिचुएशन अलग रहेगा, तो अपने हिसाब से थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। अब इतने में मेरे को एक और बंदा दिखा तो इसको मैंने फिनिश कर दिया था। इसको साथ तक आगे से भी पड़ रहा था, क्योंकि वो बंदा आगे की तरफ वाल लगा रहा था, तो इसको आगे तरफ से भी पड़ रहा था। इसके पास अपना लूट कंप्लीट करेंगे। मेडी तो इसके पास मिलना चाहिए मेरे ख्याल से, मेडी की मेरे को सख्त ज़रूरत है। हाँ मेडी काफ़ी सारे इससे मेरे को मिल गया, तो इसको भी मिल गया भाई फोर एक्स मेरे को इससे। मेडी अच्छा खासा लूट है भाई बंदे के पास। यहाँ पे इसके पास थ्री का है, एम फोर्टी भी है यार। तो एम फोर्टी के हम लोग उठा लेते हैं। और एक चीज़ के बारे में मैं बात नहीं किया हूँ अभी तक, करेक्टर स्किल के बारे में। तो एक्टिव में आप हमेशा के करेक्टर लगा कर ही खेलना, और बाकी आपके ऊपर है, मतलब जैसा आपका गेम प्ले है अपने हिसाब से आप लोग पैसिव करेक्टर लगा लेना, वो मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ। लेकिन एक्टिव में आप लोग हमेशा के करेक्टर ही लगा कर खेलना। मेरा करेक्टर स्किल देखोगे तो ये देखोगे इस टाइम पर तो मारो लगाया हूँ, then उसके बाद हयातो लगाया हूँ, और लगाया हूँ मैं लुकेटा। आप हयाटो के जगह पे एक बार वो या फिर मतलब एंड्रयू करेक्टर लगा कर खेलना, काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगा। मैं खुद एंड्रयू करेक्टर बीच बीच में लगा के खेलता हूँ, और कभी कभी मारो के जगह पे मैं तो वो भी लगा के खेल लेता हूँ, क्या बोलते हैं उसको, जस्टिन बाइबर लेकर लेकर भी खेल लेता हूँ, वो वो वाला करेक्टर ईपी वाला जो होता है ना, उस वो वाला भी करेक्टर लगा कर खेल लेता हूँ। जब मेरे को बहुत ज़्यादा हार्ड लॉबी आता है ना, तब मैं मेरा करेक्टर स्किल रहता है ये हयातो को हटा देता हूँ, मारो को भी हटा देता हूँ, के और क्या बोलते हैं वो जस्टिन बाइबर और इलाइट एंड्रयू, और एक करेक्टर जो लेकर मैं खेलता हूँ वो है मैक्सिम। स्टार्टिंग में जब बहुत ज़्यादा हार्ड लॉबी आ रहा था ना, उस टाइम पे मैं इसी करेक्टर के साथ खेल रहा था जिस करेक्टर को अभी अभी मैंने बताया। तो आप लोग अपने हिसाब से गेम के ऊपर अपने खेलने के हिसाब से आप लोग पैसिव करेक्टर लगाना। मैं ये नहीं बोलूँगा कि आप ये करेक्टर लगा लो वो करेक्टर लगा लो, जिसमें आप कंफर्टेबल हो वही करेक्टर लगाओ भाई। ज़रूरी नहीं है जैसा मैं लगाया हूँ वैसा ही लगाओ, लेकिन एक्टिव में हमेशा के करेक्टर ही लगा कर खेलना। अब यहाँ पर इस वाले बंदे को मैंने गाड़ी से उड़ा तो दिया था, काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर दिया था। अगर इसको ये बंदा डाउन कैसे हुआ भाई, इसको सामने से भी पड़ रहा था ऐसा मेरे को लगता है, लेकिन अगर इसको मैं गाड़ी से डैमेज नहीं दिया रहता ना तो मैं कभी भी गाड़ी से उतर के इस वाले बंदे से फाइट नहीं लिया रहता। वो तो मैंने गाड़ी से डैमेज कर दिया था जिसके कारण इसको मैंने गाड़ी से उतार के मारा। तो इसी के साथ मेरे पाँच किल भी कंप्लीट हो चुके हैं, मतलब कि मेरा किल टारगेट जो है वो कंप्लीट हो चुका है। पाँच किल हमारा टारगेट था किल करने का, वो कंप्लीट हो चुका है। और अभी तक का पाँच किल में ना ये लास्ट वाला किल जिसको मैंने गाड़ी से उड़ा के मारा, ये थोड़ा सा रिस्की फाइट था। बाकी जितना भी चार किल किया हूँ ना वो दूर दूर से मैंने मारा है सभी बंदों को। मतलब कि दूर से अगर आप फाइट लोगे तो उतना ज़्यादा रिस्क नहीं रहता, क्योंकि आप बैकअप ले सकते हो, पीछे हट सकते हो। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ कि जितना ज़्यादा हो सके आप फाइट करो तो दूर से लॉन्ग रेंज से फाइट करने का ट्राई करो। और जैसा कि आपने देखा इस वाले गेम में मैं काफ़ी ज़्यादा बार मरते मरते बचा, वो था लूट के कारण था। मतलब मेरे को पास लूट ही नहीं था यार अच्छा खासा, ना तो वेस्ट वेस्ट था जो कि पूरा पूरा डैमेज था एक टाइम पे, वेस्ट भी नहीं था मेरे पास, जिसके कारण मेरे को बहुत ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा डैमेज पड़ रहा था, उसके कारण बहुत ज़्यादा रिस्क हो जा रहा था। लेकिन लूट अगर अच्छा खासा रहता तो किसी भी बंदे को मैं ईजिली मार सकता था, जितना भी मैं फाइट कर रहा था उनसे। तो यहाँ पे आके मैं होल्ड कर रहा था और बंदे मरने का मैं वेट कर रहा था इस टाइम पे। अब यहाँ पे छत के ऊपर एक बंदा था भाई जिसको मैं काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर दिया था। ये बंदा परेशान हो जा रहा होगा, मतलब मैंने साइलेंसर लगाया हुआ है तो उसको पता ही नहीं चल रहा होगा, पता चल रहा है लेकिन चलो उसको तो मैंने डाउन कर दिया इस टाइम पे। और ये सही टाइम है क्योंकि जोन में भी जाना है और वो छत के ऊपर जोन है, तो मैं लॉन्च पैड लगाया, देन सीधा उस बंदे पे रस कर, करने वाला हूँ इस टाइम पे। तो आप चाहो तो ऐसा करके लास्ट में खेल सकते हो, थोड़ा सा रिस्क लेके लास्ट में खेल सकते हो ताकि आपका किल भी निकल सके। अगर आपका किल निकल गया है ना भाई तो बिल्कुल भी लास्ट में आके रिस्क मत लेना, जैसा कि इस टाइम पे मैं ले रहा हूँ, क्योंकि मेरा चार चार पाँच किल ही है तो थोड़ा सा और किल करूँगा तो अच्छे से प्लस मिल जाएगा, इसलिए मैं ऐसा करके खेल रहा हूँ। यही अगर मेरा सात आठ किल रहता इस टाइम पे तो मैं बिल्कुल भी इस वाले बंदे पे रस नहीं किया रहता। तो ये सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है, ये चीज़ आपको खुद से दिमाग लगाना है कि आपको अगर किल चाहिए थोड़ा सा लास्ट में आके, तो लास्ट में आके थोड़ा सा आप रस करके खेल सकते हो। और किल हो गया है तो फिर किल का प्रेशर रहता है तो फिर गेम भी उतना अच्छे से नहीं जाता और बुइया मिस होने का भी चांस रहता है। लेकिन अगर वही स्टार्टिंग में किल निकल जाया रहता है तो लास्ट में आके जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा होल्ड करना पड़ता है, तो ईजिली बुइया भी मिल जाता है। तो लास्ट वाला बंदा तो एलिमिनेट ही हो गया भाई, तो इसमें मेरे को काफ़ी आसानी से बुइया मिल चुका है। तो मेरे को मतलब ईजिली मैं बुइया कर लिया भाई इस वाले मैच को। इस वाले मैच में मैंने काफ़ी ज़्यादा जोन रोटेशन के बारे में आपको बताया, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैं समझता हूँ रैंक पुश करने के लिए। तो फिर यही था आज का वीडियो। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो आपको दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।